मुंबई में उत्तर भारतीयों को लेकर कई सारे सवाल हमेशा से ही खड़े होते आए हैं। चाहे मनसे अध्यक्ष राज ठाकरे ने उत्तर भारतीयों का मुद्दा उठाया हो या फिर किसी और ने, यूपी वालों को लेकर हमेशा से ही सवाल उठते आए हैं। लेकिन अब सवाल ये है कि मुंबई में यूपी वालों की कौन सुनेगा। तीन साल पहले जहां योगी सरकार ने कहा था कि हम यूपी में एक नोडल अधिकारी नियुक्त करेंगे और यूपी वालों की समस्या यही हल करेंगे, लेकिन भाई अब तक तो ऐसा हुआ ही नहीं। डेढ़ साल बीत जाने के बावजूद योगी सरकार ने मुंबई में किसी भी आईएएस अधिकारी को नियुक्त नहीं किया। कोरोना काल के दौरान जब उत्तर भारतीयों को गांव जाने में परेशानी हुई थी, वो ट्रेन का, बस का इंतजार करते रहे, तो उनकी समस्या को देखते हुए ही सीएम योगी ने ये कहा था, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। अगर बात करें तो मुंबई, ठाणे, नवी मुंबई और पालघर में उत्तर प्रदेश के 40 लाख से ज्यादा लोग रहते हैं और यहाँ रहने के कारण गांव के लोग इनकी जमीन और जायदाद पर कब्जा कर लेते हैं। जिसके बाद योगी सरकार ने कहा था कि हम इन लोगों की समस्याओं का निपटारा यहीं पर रहकर करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। दिसंबर 2019 में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने तत्कालीन पर्यटन और सांस्कृतिक मंत्री नीलकंठ तिवारी को अधिकारी नियुक्त करने की जिम्मेदारी दी थी। तिवारी के आदेश पर तत्कालीन प्रमुख सचिव और महानिदेशक पर्यटन जितेंद्र कुमार ने बिमलेश कुमार को ये जिम्मेदारी दी। तब कहा गया था कि बिमलेश कुमार महीने में 15 दिन मुंबई और 15 दिन दिल्ली में शिकायत का निस्तारण करेंगे। मुंबई में रहने वाले कई उत्तर प्रदेश वासियों ने गांव में मदद के लिए संबंधित नंबर पर फोन और ईमेल किया, जिसमें जमीन कब्जे से लेकर खेत की पैमाइश करने तक की बात है, लेकिन अब तक उन्हें किसी भी तरह की मदद नहीं मिली है। कुछ दिनों पहले मुंबई दौरे पर आए यूपी के राज्य मंत्री रघुराज सिंह से जब आईएएस अधिकारी की नियुक्ति को लेकर सवाल पूछा गया तो उन्होंने इस मामले में सरकार सकारात्मक है ऐसा कहा। मुख्यमंत्री को मुंबई में आईएएस अधिकारी की नियुक्ति करने का निर्णय लेना है। उम्मीद है कि वो जल्द ही इस संबंध में निर्णय लेंगे। देखिए, बात सिर्फ इस परेशानी तक नहीं आती, बात एक और परेशानी को लेकर खड़ी होती है, जहां उत्तर भारतीय लगातार मुंबई से ज्यादा संख्या में ट्रेन रवाना करने की मांग कर रहे हैं। कई उत्तर भारतीयों का कहना है कि हमेशा मुंबई और अहमदाबाद के लिए ट्रेन क्यों चलाई जाती है, कोई ट्रेन मुंबई से वाराणसी तक, मुंबई से यूपी तक के लिए कोई ट्रेन क्यों नहीं चलाई जाती। Bureau report, metro Mumbai.